हेलो दोस्तों, एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ 2 October 2021 के इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ। आप कंप्लीट वीडियो ध्यान से देखिए क्योंकि लास्ट में आपको दो क्वेश्चंस के जवाब देने हैं। मैं पेंडिंग वीडियोस भी कवर कर रहा हूँ और एज सुन एज पॉसिबल जितना भी जल्दी होगा मैं कंप्लीट कर दूंगा उनको। आज का पहला क्वेश्चन है, international day of awareness of food loss and waste, ये किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? तो फूड लॉस और वेस्ट के विषय में लोगों को अवेयर करने के लिए इंटरनेशनल डे 29 सितंबर को मनाया जाता है। तो हर वर्ष 29 सितंबर को international day of awareness of food loss and waste observe किया जाता है। 2019 में अनाउंस किया गया था कि हर वर्ष 29 सितंबर को international day of awareness of food loss and waste observe किया जाएगा। थीम क्या है इस बार का? Stop food loss and waste. क्या है? Stop food loss and waste for the people for the planet. तो जो जीरो हंगर टारगेट है उसको अचीव करने के लिए ये international day of awareness of food loss and waste 29 सितंबर को ऑब्जर्व किया जाता है 2019 से। अगला क्वेश्चन है, जन केयर ये किसने लॉन्च किया है? तो जन केयर लॉन्च किया गया है मेरे ख्याल से जितेंद्र सिंह जी द्वारा। ये देख लीजिए, जितेंद्र सिंह जी, इनके द्वारा जन केयर लॉन्च किया गया है। जन केयर क्या है? ये एक प्रोग्राम है, grand challenge programme, Amrit grand challenge programme Jan care, इसको डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी ने लॉन्च किया है। इसमें क्या होगा? 75 बेस्ट स्टार्टअप्स को चूज किया जाएगा जो कि बायो इकोनॉमी से रिलेटेड होंगे। इनको अगले 25 वर्ष के लिए लीडरशिप प्रोवाइड की जाएगी कि इस सेक्टर को लीड करें। तो बायो इकोनॉमी को लीड करने के लिए अगले 25 वर्षों में ये 75 बेस्ट स्टार्टअप्स को चूज किया जाएगा जन केयर प्रोग्राम के तहत। देखिए, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी का विजन है 2024-25 तक इंडिया को 5 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनाना। इसके लिए जो बायरैक है, biotechnology industry research assistant council, वो कई सारे बायो इंक्यूबेटर्स को प्रमोट कर रही है इंडिया में। तो जन केयर उसी के तहत ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया है। Department of science and technology के तहत डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी आता है, उसी में आता है आपका जन केयर। अगला क्वेश्चन है, एंडी जैसी हाल ही में किस कंपनी के सीईओ बने थे? तो जेफ बेजोस स्टेप डाउन कर गए थे, एंडी जैसी अमेजॉन के सीईओ बने थे। अब चर्चा में इसलिए है, देखिए अमेजॉन द्वारा हाल ही में Amazon future engineers programme launch किया गया है। क्या? अमेजॉन फ्यूचर इंजीनियर्स प्रोग्राम, ये एक global computer science education programme है। क्या है? Global computer science education programme है। पूरे विश्व में कंप्यूटर साइंस की एजुकेशन प्रोवाइड करने के लिए अमेजॉन फ्यूचर इंजीनियर प्रोग्राम को रन किया जा रहा है। अमेजॉन की बात करें, 1994 में स्थापना हुई, वॉशिंगटन डीसी में हेडक्वार्टर है। जेफ बेजोस फाउंडर हैं और नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन भी हैं। सीईओ कौन है? एंडी जैसी, जो कि 4-5 महीने पहले ही अपॉइंट हुए हैं।
अगला क्वेश्चन है, ईज ऑफ लॉजिस्टिक पोर्टल किसने लॉन्च किया है? तो कॉमर्स मिनिस्टर पीयूष गोयल जी ने। पीयूष गोयल जी ने ease of logistic portal launch किया है। ये देख लीजिए, जो हमारे कॉमर्स मिनिस्टर हैं पीयूष गोयल, इनके द्वारा ease of logistic portal launch किया गया है। आपको पता ही है पूरे देश में वाणिज्य सप्ताह मनाया जा रहा था काफी समय से। इसके समापन समारोह के दौरान पीयूष गोयल जी ने ease of logistic portal launch किया है। ये वाणिज्य सप्ताह समापन समारोह, इसको किसने ऑर्गेनाइज किया था? Federation of Indian export organisation, federation of Indian export organisation, इसी के द्वारा आपका ये जो ईज ऑफ लॉजिस्टिक पोर्टल है वो डेवलप किया गया है। बस इतना याद रखिएगा। और इसको लॉन्च किया है किसने? पीयूष गोयल जी ने। Federation of Indian export organisation की बात करें तो 1965 में स्थापना हुई, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के तहत आता है, ट्रेड प्रमोशन के लिए लॉन्च किया गया था। अगला क्वेश्चन है, अमित शाह जी ने आपदा मित्र स्कीम को कितने डिस्ट्रिक्ट्स में लॉन्च किया है? तो आपदा मित्र स्कीम जो आपदा प्रोन यानी डिजास्टर प्रोन सिटीज है इंडिया की, 350 सिटीज में लॉन्च किया गया, डिस्ट्रिक्ट्स में लॉन्च किया गया है। होम मिनिस्टर अमित शाह जी, क्योंकि जो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट है उसको इम्प्लीमेंट करने का काम किसका है? होम मिनिस्ट्री का। लेकिन नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, उसके हेड कौन होते हैं? Prime minister. NDMA act 2005 में पास हुआ था। आपदा मित्र स्कीम लॉन्च की गई है अमित शाह जी द्वारा। इसमें 350 डिस्ट्रिक्ट्स पर फोकस किया जाएगा नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के द्वारा, जिसके हेड होते हैं प्राइम मिनिस्टर। तो देखा है 1 लाख यंग जो वॉलंटियर्स हैं 350 डिस्ट्रिक्ट्स में लोगों को डिजास्टर मैनेजमेंट के विषय में अवेयर करेंगे। इसमें 5500 आपदा मित्र और 5500 आपदा सखी को ट्रेंड किया जाएगा। बस आपदा मित्र स्कीम याद रखिएगा, होम मिनिस्ट्री की स्कीम है। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड हार्ट डे ये किस डेट को मनाया जाता है? विश्व हृदय दिवस 29 सितंबर को यह भी मनाया जाता है। इस समय जो हार्ट डिजीज हो रही है वो यंग जनरेशन में भी बहुत ज्यादा हो रही है। क्यों? उनकी डाइटरी हैबिट्स के कारण। ठीक है, तो जो टोटल पोलर कंपाउंड होता है, जो आप फैटी एसिड्स खाते हैं, उनकी वजह से ऐसा होता है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है, फिर हार्ट डिजीज हो जाती है। तो हर वर्ष को 29 सितंबर को, हर वर्ष 29 सितंबर को वर्ल्ड हार्ट डे मनाया जाता है, हार्ट डिजीज के विषय में लोगों को अवेयर करने के लिए। थीम क्या है वर्ल्ड हार्ट डे का? यूज हार्ट टू कनेक्ट, बस इतना ही रखिएगा। वर्ल्ड हार्ट डे पहली बार 1999 में मनाया गया था, 1999 में। वर्ल्ड हार्ट फेडरेशन द्वारा मनाया जाता है, जिसकी स्थापना हुई थी 2000 में। जिनेवा में वर्ल्ड हार्ट फेडरेशन का हेडक्वार्टर है, चेयरमैन है राजीव गुप्ता। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस स्टेट द्वारा इसका पहला पामेटेनम, पामेटम, सॉरी, फर्स्ट पामेटम, इसको किसने इनॉग्रेट किया है? उत्तराखंड ने। देखिए फर्स्ट पामेटम, ये देख लीजिए, जो पाम ट्री होता है ना, पाम ट्री, पाम ट्री, उससे रिलेटेड वैरायटीज को यहाँ पर उगाया जाएगा। तो उत्तराखंड फॉरेस्ट डिपार्टमेंट द्वारा फर्स्ट पामेटेनम जो स्टेट का है उसको इनॉग्रेट किया गया है। ये नॉर्थ इंडिया का biggest, one of the biggest palmetum होगा। इसमें 110 पाम स्पीसीज होंगी, जिसमें 4 क्रिटिकली एंडेंजर्ड होंगी। देखिए जो पामेटम है उत्तराखंड का, ये खास वैरायटी के लिए फेमस है जिसका नाम है तकिल पाम। तकिल पाम, बस इतना याद रखिएगा। ये तकिल पाम जो है एकमात्र पाम वैरायटी है जो कि सब जीरो डिग्री टेम्परेचर में भी सर्वाइव कर सकती है। उत्तराखंड की बात की जाए अगर, तो जो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है, इंडिया का ओल्डेस्ट नेशनल पार्क है, 1936 में बना था, तब इसका नाम था हैली नेशनल पार्क। कहाँ पे है? उत्तराखंड में। अगला क्वेश्चन है, 2030 तक कितने परसेंट पोर्ट इक्विपमेंट को इलेक्ट्रीफाई कर दिया जाएगा? हाल ही में गवर्नमेंट ने टारगेट किया है। तो 50% पोर्ट इक्विपमेंट, चाहे वो जहाज हो, पोर्ट की इलेक्ट्रिसिटी हो, कुछ भी, इनको इलेक्ट्रीफाई कर दिया जाएगा 2030 तक। और ये अभी क्या है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एम किया है कि जो इंडिया का शेयर है रिन्यूएबल एनर्जी में, वो 60% मेजर पोर्ट्स को सोलर और विंड से दिया जाने का एम है। रिन्यूएबल एनर्जी अकाउंट्स अगर बात करें, रिन्यूएबल, रिन्यूएबल एनर्जी कितना अकाउंट करती है, तो टोटल पावर डिमांड का पोर्ट इंडस्ट्री की बात करें 10% सिर्फ रिन्यूएबल एनर्जी से आता है। अभी सारे जो अपरेटस हैं वो इलेक्ट्रीफाई पूरी तरह से नहीं है, तो पोर्ट इक्विपमेंट को 2030 तक 50% इलेक्ट्रीफाई कर दिया जाएगा। पोर्ट में जो सप्लाई होती है उनको 2030 तक फेज वाइज मैनेज में कोशिश की जाएगी कि सोलर पावर यानी जो विंड एनर्जी आती है खासकर उससे ही चलाया जाए और कार्बन एमिशन को 30% तक रिड्यूस किया जाए 2030 तक। देखिए इंडिया का जो आई एन डी सी है, इंटरनेशनली डिटरमिन्ड कंट्रीब्यूशन, इंडिया का टारगेट है 2030 तक जो 2005 का एमिशन इंटेंसिटी था उसे 33 टू 35% रिड्यूस करना। अगला क्वेश्चन है, जापान के नए प्राइम मिनिस्टर कौन बने हैं? तो फूमियो किशिदा। फूमियो किशिदा देख लेते हैं, ये हैं फूमियो किशिदा, ये जापान के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं। इन्होंने रिप्लेस किया है योशिहिदे सुगा को। अच्छा, जापान के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं, लिबरल हैं, उदारवादी हैं फूमियो किशिदा। फूमियो किशिदा ने इलेक्शन में किसको हराया है? तारो कोनो को हराया है, बस इतना याद रखिएगा। तो किशिदा जापान के नए प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं। जापान की बात करें, कैपिटल है टोक्यो, करेंसी है जापानीज येन।
नरोहितो यहाँ के क्या है, एम्पेरर है। रीवा एरा की स्टार्टिंग हो गई। जापान की पार्लियामेंट का नाम है डाइट। अगला क्वेश्चन है, आरबीआई द्वारा जो सेकंड हाफ है अक्टूबर से लेकर मार्च तक, उसके लिए वेज एंड मीन्स एडवांसेस की लिमिट क्या तय की गई है? 50,000 करोड़। देखिए पूरे साल के लिए मेरे ख्याल से 1 लाख करोड़ था, तो अगले छह महीने के लिए 50,000 करोड़ जो है लिमिट है वेज एंड मीन्स एडवांसेस। देखिए गवर्नमेंट के पास कई बार रुपए कम हो जाते हैं, तो रेपो रेट के आधार पे जितना रेपो रेट चल रहा है उसी आधार पे आरबीआई से वेज एंड मीन्स एडवांसेस ले सकते हैं, स्टेट गवर्नमेंट भी सेंट्रल गवर्नमेंट भी। तो अक्टूबर 2021 से मार्च 2022 तक 50,000 करोड़ का वेज एंड मीन्स एडवांसेस होगा। अच्छा, ये वेज एंड मीन्स एडवांसेस इसके तहत अगर लोन ले ले तो इन्फ्लेशन पर क्या इफेक्ट पड़ेगा? अगर government of India ways and means advances के तहत लोन लेता है तो इन्फ्लेशन क्या होगा? बढ़ेगा, याद रखिएगा। रेपो रेट पे मिल जाएगा ways and means advances, 90 days के लिए होता है, यानी 3 मंथ के लिए। अगर इससे ऊपर आ जाते हो तो रेपो रेट प्लस 2%, क्योंकि ये ओवरड्राफ्ट माना जाएगा, बस इतना याद रखिएगा। आरबीआई की बात करें तो आरबीआई एक्ट 1934 के द्वारा आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को कोलकाता में हुई थी, लेकिन 1937 में कोलकाता से मुंबई इसका हेडक्वार्टर ट्रांसफर हो गया था, जहां पे वर्तमान में है। आरबीआई के ट्वेंटी फिफ्थ गवर्नर हैं Shaktikanta Das. Hilton Young commission की सिफारिश पे आरबीआई की स्थापना हुई थी। किस कंट्री को इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी द्वारा एक्सटर्नल ऑडिटर के तौर पर चुना गया है? तो हाल ही में इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ने इंडिया को एक्सटर्नल ऑडिटर के तौर पर चुना गया है, यानी इंडिया के जो कैग हैं जीसी मुर्मू, इनको एक्सटर्नल ऑडिटर के तौर पर चुना गया है। इंडिया को आईएईए इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी द्वारा एक्सटर्नल ऑडिटर के तौर पर चुना गया है 6 वर्ष तक के लिए, 2022 से 2027 तक के लिए। जर्मनी और यूके की जगह इंडिया को जो है चुना गया है। ये अपने आप में बहुत बड़ी हमारे लिए गर्व का विषय है। I E A, I A E A international atomic energy agency 1957 में स्थापना हुई, वियना ऑस्ट्रिया में हेडक्वार्टर है। एक है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी, उसका पेरिस में हेडक्वार्टर है, इतना याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, जदीमा एंड सोजात मेहंदी, इनको जीआई टैग मिला है, किन दो राज्यों से बिलोंग करती हैं? तो जदीमा एक वाइन वेराइटी है जो कि असम की है और सोजात मेहंदी राजस्थान की है। पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। जदीमा एक राइस से बनने वाली वाइन यानी चावल से बनने वाइन की वैरायटी है, शराब की प्रजाति है, असम से बिलोंग करती है जदीमा। सोजात मेहंदी यानी सोजात हिना राजस्थान की है, इनको 10 वर्ष के लिए जीआई टैग मिला है। तो जदीमा राइस वैरायटी है, दिमासा कम्युनिटी असम द्वारा यूज की जाती है। सोजात मेहंदी ये देख लीजिए, सोजात करके एक प्लेस है, वहीं पर रेन वाटर कल्टीवेशन के द्वारा इसको उगाया जाता है, सोजात मेहंदी, ये राजस्थान की है। दोनों को याद रखिएगा। जीआई एक्ट इंडिया में 1999 में पास हुआ था ट्रिप्स एग्रीमेंट को इंप्लीमेंट करने के लिए।
PTI press trust of India के नए चेयरमैन री इलेक्ट कौन हुए हैं? तो री इलेक्ट हुए हैं अवीक सरकार जी। पहले भी अवीक सरकार ही पीटीआई के चेयरमैन थे। ये हैं Aveek Sarkar, PTI press trust of India के वापस से चेयरमैन बन गए हैं। आपको याद रखना है वाइस चेयरमैन कौन बना है, तो के एन संत कुमार ये वाइस चेयरमैन बने हैं पीटीआई के। अवीक सरकार चेयरमैन बने हैं। पीटीआई की बात करें, प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया देश का लार्जेस्ट न्यूज एजेंसी है पीटीआई। 1947 में ही स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है, चेयरमैन है अवीक सरकार। अगला क्वेश्चन है, फॉरेन ट्रेड पॉलिसी को कितने समय तक के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है? मार्च 2022 तक। मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स और इंडस्ट्री ने ऐसा किया है 31 मार्च 2022 तक के लिए फॉरेन ट्रेड पॉलिसी को क्या कर दिया है, एक्सटेंड कर दिया। देखिए ये 5 वर्ष के लिए बनी थी 2015 से 20, लेकिन फिर कोविड आ गया तो 3 बार एक्सटेंशन मिल चुका है फॉरेन ट्रेड पॉलिसी को। फर्स्ट टाइम जब एक्सटेंशन मिला था तो मार्च 2021 तक के लिए मिला था, यही एक वर्ष के लिए पूरा। फिर सितंबर 2021 तक के लिए मिला। अब क्या हुआ, 31 मार्च 2022 तक के लिए आपको एक्सटेंशन मिल गया फॉरेन ट्रेड पॉलिसी को। 2015 से 2020 के लिए बनी थी, लेकिन अब तीसरा एक्सटेंशन मिल गया है। अच्छा, 5 वर्ष के लिए क्यों बनाते हैं भाई? फॉरेन ट्रेड सिनेरियो चेंज होता रहता है ना, तो जल्दी से जल्दी ये पॉलिसी भी चेंज होनी चाहिए। Ministry of commerce and industry कौन है? पीयूष गोयल जी। अगला क्वेश्चन है, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी द्वारा कितनी क्रॉप वेराइटीज को स्पेशल ट्रेड्स के साथ देश को समर्पित किया गया है? प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने हाल ही में thirty five, 35 क्रॉप वैरायटीज को देश को समर्पित किया है। देख लीजिए 35 क्रॉप वैरायटीज को देश को समर्पित किया है प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने छत्तीसगढ़ की कैपिटल रायपुर में national institute of biotic stress tolerance, इसके जो कैंपस है उसको भी इनॉग्रेट किया है। तो national institute of biotic stress tolerance Raipur में इनॉग्रेट किया है प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने। ये जो 35 क्रॉप वैरायटीज हैं ये ड्रॉट यानी सूखा टॉलरेंट वैरायटीज हैं, कई सारी यहाँ पर फसलें दी हुई हैं, आप ना याद रखिएगा। 35 क्रॉप वैरायटीज रायपुर में एक national institute of biotic stress tolerance, इसको प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने इनॉग्रेट किया है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रेबीज को कब तक एलिमिनेट करने का टारगेट रखा है? तो ये डॉग मेडिएटेड यानी जो कुत्ते के काटने से रेबीज होता है ना, वायरस यानी रोग होता है, इसको 2030 तक एलिमिनेट करना है। पढ़ लेते हैं वर्ल्ड रेबीज डे मेरे ख्याल से 28 सितंबर को मनाया गया। टूरिज्म डे के अगले दिन पड़ता है world rabies rabies day. Government of India का जो national action plan rabies elimination से रिलेटेड है वो डॉग मेडिएटेड रेबीज को 2030 तक समाप्त कर देगा। रेबीज 100% जानलेवा है और 100% वैक्सीन प्रिवेंटेबल है, यानी अगर आप वैक्सीन समय पे ले लें तो एक भी जान भी नहीं जाएगी। तो कितनी अच्छी बीमारी ना। 33% जो ग्लोबल रेबीज केसेस आते हैं वो इंडिया में आते हैं और इंडिया में भी रूरल पार्ट से आते हैं। तो बस इतना याद रखिएगा रेबीज। अच्छा, विलेज में ये जो रेबीज है इसको हदकवा नाम से जाना जाता है। तो ये पहली बार मैं भी नाम सुन रहा हूँ। रेबीज वायरल जनित रोग है, ठीक है, कुत्ते के काटने से, खास करके रैपिड जो एनिमल्स होते हैं उनके काटने से होता है। ऑल इंडिया मैनेजमेंट एसोसिएशन, इसके प्रेसिडेंट कौन बने हैं? सी के रंगनाथन। हाल ही में ऑल इंडिया मैनेजमेंट एसोसिएशन, एसोसिएशन के नए प्रेसिडेंट बने हैं। ये है C K Ranganathan, all India management association के नए प्रेसिडेंट बने हैं एक वर्ष के लिए। कौन? सी के रंगनाथन। सी के रंगनाथन किसके सीएमडी हैं? केविन केयर प्राइवेट लिमिटेड के। तो C K Ranganathan all India management association के एक वर्ष के लिए क्या बने हैं? चेयरमैन बने हैं, मेरे ख्याल से प्रेसिडेंट बने हैं, सॉरी प्रेसिडेंट बने हैं। उसके अलावा इन्होंने किससे चार्ज लिया है? हर्षपति सिंघानिया से, जो कि वाइस चेयरमैन इसके हैं जेके पेपर से। छोड़िए अब इसको। ऑल इंडिया मैनेजमेंट एसोसिएशन 1957 में स्थापना हुई, स्टैच्यूटरी बॉडी है। ये आज की वीडियो से क्वेश्चन है, आई होप कि आप इनका जवाब दे पाएंगे। जल्दी ही मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।